हाँ जी स्टूडेंट, अब हम शेड्यूल वन हमने कर लिया कंप्लीट। अब सैलरी पे आ जाते हैं। सैलरी के फॉर्म में आपको यहाँ पे गिवन है सारी चीज़ें, इन्फॉर्मेशन। मैं थोड़ा इसको साइज़ आपके अकॉर्डिंगली थोड़ा बड़ा कर दूँ सो दैट आपको समझ में आ जाए और होपफुली आप एंजॉय कर रहे होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखना है एम्प्लॉयर का नेम। तो सर मैं आपके लिए आ, और दूसरा टैब रहेगा ये, ठीक है। तो मैं आपके लिए ये रहा क्वेश्चन मेरे पास और यहाँ पे एम्प्लॉयर का नेम गिवन है जो कि लिख रखा है अमर कंसल्टेंसी और सारी चीज़ें उसका पैन नंबर वगैरह भी गिवन है। तो कट कॉपी पेस्ट चलेगा नहीं, तो मैं रेंडमली कुछ यहाँ पे डाल रहा हूँ आपके लिए, क्योंकि मैं बार बार पीछे जाऊँगा तो आप डिस्ट्रैक्ट होंगे। तो रेंडमली मैं यहाँ पे एम्प्लॉयर का नेम डाल देता हूँ एक्स वाई जेड, जैसे कि पीछे सवाल में गिवन था। और नेचर आपका डाल देते हैं यहाँ पे, बिजनेस किस चीज़ का होगा सर, क्लॉथ का। वैसे हालांकि आपको मिलेगा उसी के अकॉर्डिंग डालना है। और ये एक मिनट, ठीक है, नेचर ऑफ एम्प्लॉयर, ठीक है। यहाँ पे एड्रेस पहले डाल देते हैं। एड्रेस में क्या डालना है आपका, मैं डाल देता हूँ रोहिणी। और इसके बाद फिर स्टेट की बात कर रहे हैं, स्टेट यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आप पिन नंबर डाल दीजिए, स्टेट आ जाएगा। जैसे मेरा है double one double zero three four. तो जैसे ही हम इसको अलग करेंगे जिप कोड के साथ, दिल्ली आ गया। यहाँ पे टाउन डाल दीजिए, पीतमपुरा या रोहिणी। आपको ये क्वेश्चन में मिलेगा बेसिक इन्फॉर्मेशन। जैसे मैं यहाँ पे पढ़ूँ फिर लिखूँ तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा ना, मुझे तो आपको फटाफट से बताना है सर। इसके बाद आपका क्या आ जाता है यहाँ पे, अब सैलरी पे आ जाते हैं, सिंपल सीधी सीधी बात करते हैं। सैलरी के अंदर देखेंगे तो सबसे पहले बेसिक सैलरी, तो बेसिक सैलरी आपको क्वेश्चन में गिवन है, आ जाते हैं। चलिए सर, क्या है बेसिक सैलरी, वन करोड़ सिक्सटी एट लाख। तो आपको यहाँ पे ड्रैग डाउन करना है, बेसिक सैलरी पे आना है और यहाँ पे अमाउंट में मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, आपको दिखें। अमाउंट में वन करोड़ सिक्सटी एट लाख लिख देते हैं। अरे ऊपर क्यों नहीं आ रहा है, एक मिनट, हाँ माउस कर्सर थोड़ा ऊपर नीचे हो गया। वन करोड़ वन सिक्सटी एट, एक दो तीन चार पाँच जीरो आ गए, ठीक है सर। इसके बाद क्या है सर, ट्रांसपोर्ट अलाउंस और लंच अलाउंस। तो यहाँ पे मैं बता दूं कुछ अलाउंसेस आपको देखने को नहीं मिलेगा, जैसे इसमें आप ढूंढ ढूंढ के परेशान हो जाएंगे। ट्रांसपोर्ट अलाउंस और लंच अलाउंस नहीं मिलने वाला, तो ऐसे अलाउंसेस जिसका कुछ पता नहीं चल रहा उसको अदर में डाल देंगे सर हम। तो ट्रांसपोर्ट और लंच दोनों को हम ऐड कर देंगे। तो दोनों को ऐड क्या करना है, अठारह और उन्नीस दो सौ कितने होते हैं सर, अठारह उन्नीस सैंतीस दो सौ हो जाते हैं। तो ये फटाफट से सैंतीस दो सौ इकट्ठा डाल देंगे, ठीक है ना। अगेन कह रहा हूँ, जो इस तरीके का दिखे आप उसको इकट्ठा डाल दीजिएगा और ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट होता जाएगा।
आगे आ जाते हैं सर, ट्रांसपोर्ट अलाउंस लंच का house rent allowances, entire amount taxable छत्तीस हज़ार रुपये है हाउस रेंट अलाउंसेस। तो आ जाइए यहाँ पे एक ऐड करना है, तो ऐड करने के लिए हमने बेसिक में तो देखा ही था, अब नीचे नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे आ गया सेवनटीन वन को ऐड करने का। सेवेंटी वन में मुझे तीन चार कॉलम चाहिए तो मैं यहाँ पे तीन कॉलम लिख देता हूँ और यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएंगे तीन पहले से ही। तो आइए ऊपर, ठीक है सर, यहाँ पे क्या है H R A, H R A, H R A ये रहा। एच आर ए कितने का है सर? एच आर ए है हमारा छत्तीस हज़ार, तो यहाँ पे लिखिए सिंपल। तो देख रहे हैं कितना ईजी है, सिर्फ फॉर्म भरना है। इसके बाद आ जाइए एच आर ए से चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, ठीक है सर, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस मिल जाएगा, ड्रैग डाउन करते जाइए मिलेगा, ये रहा चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस। यहाँ फुल अमाउंट लिखना है जितना, यहाँ पे हालांकि कह रहा है कि ये फुल्ली एग्जेम्प्ट है, लेकिन हम यहाँ चौबीस सौ रुपये पूरा लिखेंगे। एग्जेम्पशन वाले कॉलम हमारे अलग से नीचे गिवन है, अभी देखेंगे चौबीस सौ। इसके बाद सर एग्जेम्पशन के बाद आ जाते हैं हम कंटिन्यू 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 किस पे, कहाँ गया कहाँ गया क्वेश्चन ना, ये हाथ में जरूर रखिएगा आप, ताकि आप एक बार जरूर प्रैक्टिस करें। इसके बाद कहता है सर चिल्ड्रन एजुकेशन के बाद लीव सैलरी, लीव सैलरी पे आ जाते हैं, यहाँ पे डालते हैं लीव सैलरी। तो लीव सैलरी, लीव सैलरी कहाँ मिलेगा, लीव सैलरी नीचे आएगा, leave encashment, leave salary leave encashment को ही कहते हैं। कितने रुपए का सर है लीव एनकैशमेंट है अठारह हज़ार, तो सर चलिए अठारह हज़ार रुपये, अठारह हज़ार रुपये हमने लिख दिया। और कॉलम चाहिए होगा हमें तो फिर से ऐड कर लेते हैं, दो तीन और एक्स्ट्रा ही कर लेते हैं ना, एक्स्ट्रा रह जाए कोई फ़ायदा फ़र्क नहीं पड़ता, तीन कर लेते हैं, हटाइए। चलिए आ जाते हैं। इसके बाद और क्या है क्वेश्चन के अंदर, इसके बाद कन्वेंस अलाउंसेस है और एग्जेम्प्ट भी है, तो हमें तो यहाँ पे टैक्सेबल वाला पार्ट लेना है। कन्वेंस अलाउंसेस, कन्वेंस अलाउंसेस, आ, आ, ये गलत ले लिया हमने, यहाँ करना है हमें कन्वेंस अलाउंसेस। चलिए सर कन्वेंस अलाउंसेस कितने का कन्वेंस अलाउंस है, यहाँ देखेंगे आपको कि कन्वेंस अलाउंसेस में देखोगे ना तो कन्वेंस अलाउंसेस दे रखा है आपको चौंतीस हज़ार रुपये, एग्जेम्प्ट आठ हज़ार, तो आठ हज़ार तो बाद में लेंगे, यहाँ पे चौंतीस हज़ार ले लेते हैं, चौंतीस हज़ार। इसके बाद एग्जेम्प्ट वाला, एग्जेम्प्ट का कॉलम अलग है, कहाँ है सर, ये देखिए सबसे नीचे आएंगे ना तो यहाँ पे एग्जेम्प्टेड वाला सारा कॉलम होगा, तो इसे हम बाद में देख लेंगे। इसके बाद leave travel concession LTC receive from employer, employer से हमें एलटीसी मिला है फिफ्टी एट थाउजेंड का, तो ये परक्विजिट्स हो गया, लीव ट्रेवल हमें मिला है एम्प्लॉयर से मिला है रिसीव फ्रॉम एम्प्लॉयर, तो ये हमारा परक्विजिट्स का पार्ट हो जाता है। कन्वेंस अलाउंसेस हो गया, कन्वेंस ठीक है ठीक है ठीक है। अब आ जाते हैं सर हम ऊपर, और ये हमारा हो जाता है कंप्लीट, क्योंकि यहाँ पे और कुछ बचा नहीं है। लीव ट्रेवल कंसेशन एलटीसी ये मिला है हमारा परक्विजिट्स का पार्ट है सर, तो परक्विजिट्स में लिखेंगे। तो सर परक्विजिट्स कहाँ आएंगे, इसे नीचे आएंगे दो में, यहाँ पे एलटीसी आ जाएगा, leave travel concession, leave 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 LTC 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 LTC, ढूंढना पड़ेगा थोड़ा सा। इसमें ना एक चीज़ मुझे कमी लगी कि सर एल लिखने के आ जाता ना तो बेटर रहता।
ये रहा free concessional travel LTC free और कंसेशनल ट्रेवल ही है ना, या और कोई भी ऑप्शन है यहाँ? सर यही है, कंसेशनल ट्रेवल के अंदर आ जाते हैं। सर कितने मिले हमें कंसेशनल ट्रेवल, रिसीव किया है हमने 58, एग्जाम्प्ट बाद में लिखेंगे, पहले तो 58 लिखते हैं। हाँ चलिए सर 58 की जगह पे मैंने ज़्यादा लिख दिया। मैं एक एक शीट लेके चलूँगा ताकि आप फटाफट से ख़त्म करें और वैसे ही फिल करें अलग अलग वीडियो में, ठीक है। अब आ जाते हैं, ये वाला सारा हमने फिल कर लिया, फटाफट से आ जाइए सर यहाँ पे हमारा। अब यहाँ पे देखिए क्या है कि दो एम्प्लॉयर की सैलरी अगर दो जगह काम करते हैं तो यहाँ पे दूसरे एम्प्लॉयर का भर देंगे अगर है, वैसे रेयर केस है कि दो सैलरी हो, और भी कहीं काम करते हैं तो वो फिल कर सकते हैं। यहाँ पे टू का थ्री का सब करो। अब एग्जाम्पशन की बात करें तो सबसे पहले हमारा एग्जाम्पशन क्या था सर, आ जाइए एग्जाम्पशन में। एग्जाम्पशन में था हमारा एच आर ए तो था नहीं, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस है सर, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंसेस आ जाता है हमारा। और यहाँ पे देखिए सेक्शन भी ढूंढ सकते हैं, चिल्ड्रन एजुकेशन दस चौदह वन का पार्ट है, टेन फोर्टीन वन, तो टेन फोर्टीन वन यहाँ पे थोड़ा ड्रैग करने में आसानी होगा, ये रहा टेन फोर्टीन वन। यहाँ पे जो आपको मिलता है रिसीव करते हो वो होता है हमारा टेन फोर्टीन वन में allowances refer to sub clause, ये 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 आपने जो रिसीव किया है, मैंने गलत तो नहीं कर दिया, ठीक है। अलाउंसेस सर कितने मिले थे, चौबीस सौ, पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट था, आप ध्यान देंगे ऊपर तो पूरा एग्जेम्प्ट था सर, क्योंकि सवाल में कहता था कि पूरा हमारा ये एग्जेम्प्ट है। इसके बाद leave travel fully taxable conveyance, conveyance के अंदर आपका एग्जेम्प्ट है दस चौदह में, ये दो में जाएगा, दस चौदह दो में, तो आ जाइए सर फटाफट से दस चौदह दो, दस चौदह दो, ये रहा ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड है, जो भी आपके मिलते हैं ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस ग्रांट जितने भी होंगे। कितना एग्जेम्प्ट है सर यहाँ पे, यहाँ पे कहता है कन्वेंस के अंदर, कन्वेंस के अंदर आठ हज़ार रुपये, तो यहाँ डालिए आठ हज़ार रुपये। फॉर्म ही तो फिल करना है। इसके बाद आप बिल्कुल भी स्केयर और टेंशन मत लीजिए। देखिए मैं पहले ये बात कर लूँ आपसे सर, यहाँ पे भी एग्जाम्पशन है दस पाँच में आपका एलटीसी का, तो दस पाँच का दे देते हैं एग्जाम्पशन सर, दस पाँच, दस पाँच ऊपर होगा, दस पाँच, दस पाँच कहाँ गया, कहाँ गया, क्योंकि आपका leave travel concession allowances such perquisites, एक मिनट देख लेते हैं। मैं दस में एग्जेम्प्टेड ठीक तो कर रहे हैं, अगर आपको नहीं मिल रहा दस पाँच, वैसे होना चाहिए, नहीं मिल रहा आप अदर करके ख़त्म करिए उसको, ठीक है ना। वैसे आप देखेंगे तो शायद मेरे पास शो नहीं हो रहा, आपके पास शो हो जाएगा क्योंकि मैंने पहले वो ले लिया। तो सर कितने का एग्जाम्पशन है दस पाँच में एलटीसी में? बावन हज़ार रुपये का, तो यहाँ फिफ्टी टू थाउजेंड लिखिए। अब देखेंगे सर ये पूरा अपने आप ही फिल हो जाएगा। यहाँ पे आपको दिखा देगा टोटल सैलरी कितनी है। अब थोड़ा सा ये दिखा दें, ये one sixty nine eighty five six hundred ये पूरा सैलरी आ गया हमारा निकल के। और ऑटोमेटिकली एग्जाम्पशन ले लिया सिक्सटी वन का, और यहाँ पे अगर आपका है तो वो भी एग्जाम्पशन ले सकते हैं जो कि दे देगा। सब कुछ करके आपका ये बन गया जितना भी सैलरी था। अब इसको आप क्या करेंगे सर, वैलिडेट, और वैलिडेट करते ही nature of employer is mandatory schedule, देखें आपने बता दिया आपको, तो चलिए नेचर में डाल देते हैं। नेचर क्या है सर, यहाँ से चूज़ करना है, तो चूज़ क्या करना है सर, अदर डाल दीजिए, प्राइवेट सरकारी इस तरीके से। तो किस चीज़ का काम है जो लिस्ट गिवन है यहाँ, अब वैलिडेट करते हैं, यस। अब क्या कह रहा है सर, ये कहता है enter description select salary one one में टू सैलरी शेड्यूल। ओके, यहाँ पे कह रहा है दो शेड्यूल ज़्यादा डाल दिया है, तो इसको डिलीट मार देते हैं। Number two in salary schedule, okay. यहाँ पे यहाँ डिस्क्रिप्शन डालना पड़ेगा, क्या है नंबर टू वहाँ पे बता दिया ना, तो ये हमारा है T R A N S P O R T O W A N C, या यहाँ पे ना ट्रांसपोर्ट अलाउंस था और क्या था, एक और भी ऑप्शन आता है हमें यहाँ पे, वो फिल कर देंगे तो शायद नहीं है। अदर अलाउंसेस, हाँ ये लिख दीजिए, टेंशन खत्म, अदर अलाउंसेस, ठीक है ना। अब कर देते हैं वैलिडेट, ये आ गया, क्या कह रहा है, enter description mandatory number three salary schedule. और कहीं भी हमें डालना है, ग्रीन कहीं तो नहीं है, नहीं है सर, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, ये अच्छा यहाँ पे भी मैं कह रहा था ना, इसके लिए ना होना तो चाहिए income exempted leave travel concession, जहाँ पे डिस्क्रिप्शन नहीं पता ना वहाँ डालना हुआ। आ, है यहाँ पे मैंने देखा है, आपको भी मिल जाएगा। ये रहा ना ट्रांसपोर्ट, नहीं ट्रांसपोर्ट का हो गया ये तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ट्रांसपोर्ट एलटीसी लिख देते हैं, सिंपल है ना। ना मिले तो आप ये करेंगे, पता तो चल ही रहा है आपको। और ये आ गया ओके, यानी ये वाला सैलरी वाला हमारा पार्ट पूरा कंप्लीट हो जाता है। किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप आ, बता सकते हैं इसमें। फिर इसी के साथ चलिए एचपी का भी साथ के साथ कर ही लेते हैं ना, इसी वीडियो में एचपी को भी निपटा लेंगे। अब आ जाते हैं सर एचपी पे।
सर एचपी में सबसे पहले होम, होम के अंदर आपका बेसिक चीज़ें जो कि यहाँ पे गिवन है आपको। सर यहाँ पे गिवन है म्यूनसिपल टैक्स गिवन है, इंटरेस्ट गिवन है और प्रीमियम गिवन है। घर कहाँ है, तो घर कहाँ पे है वैसे हालांकि क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा कि प्रॉपर्टी कहाँ है नहीं है, बट मैं उसको इग्नोर करके अपना एड्रेस लिख देता हूँ, आपको टीचर बता देंगे कहाँ है। तो यहाँ पे आ जाते हैं सबसे पहले सर कि एड्रेस ऑफ द प्रॉपर्टी मैं डाल देता हूँ पीतमपुरा। सर टाउन, आप यहाँ स्टेट कंट्री पिन कोड डालेंगे सब कुछ आ जाएगा, double one double zero three four. यही तो फ़ायदा है, ये पहले से प्रीफिल है, देखिए सब कुछ आ गया। टाउन डाल दीजिए आप, रोहिणी डाल दीजिए आप। तो ये चीज़ें तो देखो बताने वाली नहीं है और सोचने वाली भी नहीं है। सर ऑनर किस टाइप के हैं, तो हमारा यहाँ देख लीजिए क्या है, कहता है self occupied, self occupied, address given above, बोल दिया इसने सेल्फ ऑक्यूपाइड है, तो सर सेल्फ ऑक्यूपाइड में सेल्फ मान लिया है। इसके बाद आ जाते हैं आगे, ये ग्रीन कहता है कि सर आप को ऑनर हैं या नहीं है, सर नहीं है यहाँ पे को ऑनर, तो जैसे ही आप को ऑनर को नो करेंगे ना, देखिए ये ग्रे हो गया। अब यहाँ पे कुछ लिखेंगे तो मना करेगा वो, तो को ऑनर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। चलिए सर आगे चलते हैं, type of property, type of property यहाँ पे लिखना पड़ेगा सर सेल्फ ऑक्यूपाइड है। सेल्फ ऑक्यूपाइड करते ये सब क्या हो जाएगा जीरो। लेट आउट में आपको डिटेल डालना पड़ेगा अपने टेनेंट का, टेनेंट का मतलब किराएदार का, तो किराएदार का आपका यहाँ पे डिटेल डालना होगा अगर लेट आउट हुआ तो, वो सवाल में मिलेगा आपको। देखिए जैसे यहाँ पे एक्टिव हो गया, क्या क्या डालना है सर, नेम डालना है, पैन कार्ड डालना है, आधार नंबर, जो जो चीज़ें जानकारी है वो क्वेश्चन में आपको मिलेगा, आप चिंता ना करें। और एक चीज़ हाँ, अपने नंबर से कोई random number, PAN number, Aadhaar number मत डालिएगा, वो आगे एक्सेस होगा नहीं तो आप परेशान हो जाएंगे। इसके बाद ग्रॉस टोटल सैलरी जीरो आ गया यहाँ पे। इसके बाद टैक्स पेड आपका अथॉरिटी को जो आपने पेड किया है, तो सर टैक्स पेड हालांकि किया है हमने अड़सठ हज़ार, लेकिन यहाँ पे मिलेगा नहीं क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड में नहीं मिलता है। तो ये छोटी छोटी बातें कुछ पता भी होनी जरूरी है सर। इसके बाद आ जाते हैं सर, ये थर्टी परसेंट भी नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट दो लाख तक होना चाहिए, यहाँ पे इंटरेस्ट दो पचहत्तर है, तो सर यहाँ दो लाख रुपए, दो लाख रुपए ही डालेंगे हम। दो पचहत्तर डालने पे वो डिनाई कर देगा, मैं डाल के दिखा देता हूँ। टू सेवेंटी फाइव जैसे ही डालोगे ना यहाँ पे तो आपको क्या कहेगा, ये मना कर देगा, बोलेगा नहीं भैया मत डालो मत डालो, तो ये दो लाख हो गया, ठीक है। अब प्रॉपर्टी नंबर टू, अगर प्रॉपर्टी नंबर टू है तो ऐसे ही डालिए, जितनी प्रॉपर्टी है आप डालते जाइए डालते जाइए, मजा आता जाएगा। लास्ट में आ जाता है इनकम, तो सारी चीज़ें हमने डाल दी है, कुछ चीज़ गड़बड़ होगी तो बता देगा। तो ये कह रहा है सर प्रॉपर्टी के अंदर जिप कोड, अच्छा जिप कोड में क्या नहीं डाला सर, कहाँ नहीं डाला, कहाँ नहीं डाला, सेल्फ आ गया, सेल्फ आ गया, सब कुछ तो आ गया है। और रोहिणी आ गया, दिल्ली आ गया, अच्छा कंट्री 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 रह गया ना, देखा ये खुद बताता है, बड़ा समझदार एक्सेल है। हम्म, इंडिया इंडिया, एक तो आई करते ही आ जाना चाहिए जो कि आता नहीं है इसमें, सबसे बड़ी समस्या तो मुझे यही लग रही है सर। कहाँ है हमारा इंडिया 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 इंडिया, ये टाइम बताओ, आप आप खुद बताओ, ये टाइम नहीं ख़राब कर रहा हमारा, हमें आता है, हमें पता है, तब भी ये थोड़ी छोटी छोटी चीज़ों को लेके करता है। यहाँ पे क्या कह रहा है sir, enter valid PAN number. Okay PAN number भी पूछा था, हमने ध्यान नहीं दिया, कहाँ पूछा पैन नंबर, को ओनर का तो है नहीं, सेल्फ सेल्फ सेल्फ, इसका पैन नंबर पूछा है क्या? पैन नंबर तो नहीं पूछा। हाँ हाँ ये तो इसका है, इसमें पैन नंबर आएगा नहीं क्योंकि हमने कर दिया सेल्फ ऑक्यूपाई। पढ़ लेते हैं क्या कहता है। कहता है enter valid PAN number co owner, co owner का करना है नंबर वन शीट में, नंबर वन शीट में को ऑनर, को ऑनर को तो मैंने नो करना है यहाँ, को ऑनर है नो। सर क्या हो गया आपको, को ऑनर है ही नहीं, सेल्फ है। Enter valid PAN of other co owner serial number one, one में डालना है तो डालना ही नहीं है। शीट वन में house property which should not match PAN with sheet part one. Okay sheet part one की बात कर रहे हैं ये। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, देखिए देखिए ये दूसरा ना हर किसी से लिंक होना चाहिए। मैंने यहाँ पे पैन नंबर जो है ना शीट वन के अंदर आप देखेंगे जर्नल में, जर्नल मैंने यहाँ फिल नहीं किया तो यहाँ पे पैन नंबर, क्योंकि मैं अलग अलग सिस्टम पे जहाँ मिल रहा है तो जो यहाँ पैन नंबर है ना वहाँ हो जाना चाहिए। तो चलिए मैं एंटर कर देता हूँ वहाँ पैन नंबर। चलिए सर आ जाइए। अरे भाई साहब पैन नंबर चाहिए आपको, फिर को ऑनर समझ रहा है ये हमें। अब हुआ क्या है मैं बेसिकली बता देता हूँ, ये हमें पता है क्या समझ रहा है हमारा है ये को ऑनर। को ऑनर तो है नहीं क्योंकि पीछे जर्नल फॉर्म मैंने कहीं और लैपटॉप पे भरा था, ये सिस्टम पे कर रहा हूँ मैं। तो मैं इसको एक बार को बस आपको समझाने के लिए, बड़ी सीधी सी बात है, इसको मैं कर देता हूँ यस, ताकि पैन नंबर भर के आगे चले जाए। ए के एस वैलिडेट हो जाएगा और यहाँ पे ए डब्ल्यू वाई पी के सतहत्तर पैंतीस जेड कुछ भी डाल देते हैं अपनी मर्ज़ी से। आधार नंबर नहीं पता सर, मैंडेटरी में परसेंटेज ट्वेंटी परसेंट कर दो, उसका शेयरिंग है। बस अब वैलिडेट करते हैं। अब देखिए ये आ गया ओके, क्योंकि पैन नंबर नहीं डाला था। तो आपको दोनों, आपका को ओनर का भी एक पता चल गया, चलो इसी बहाने से तो दो कर चुके हैं। इसके बाद हमारा अदर सोर्स रहता है, अदर सोर्स भी इसी वीडियो में कर लेते हैं, फटाफट निपटाते हैं सर, अदर सोर्स पे आ जाते हैं सर, जो जो दे रखा है हटाओ कहानी। कहता है बैंक इंटरेस्ट, तो चलिए सर अदर सोर्स में आ जाते हैं ऊपर।
आ जाओ भाई इधर, कहाँ जा रहे हो, ये आ गया। Bank interest from saving account, saving account से कितना इंटरेस्ट है यहाँ पे डालना है, ठीक है। और एफडी का अलग से दे रखा है, फिक्स्ड डिपॉजिट का, तो सेविंग का इंटरेस्ट यहाँ पे दे रखा है आपको, इंटरेस्ट सेविंग है सैंतीस चार सौ दस, तो सैंतीस चार सौ दस, ठीक है, सैंतीस चार सौ दस दे रखा है। इसके बाद कहता है एफडी पे नौ लाख रुपए ग्रॉस, तो यहाँ पे मैंने बताया था ना ग्रॉस अप, तो ये हो जाएगा दस लाख, तो दस लाख डालना है आपको यहाँ पे। कैसे ग्रॉस अप करना है, तो यहाँ पे डाल दो दस लाख, एक दो तीन चार पाँच छः जीरो, ठीक है सर। इसके बाद आगे देखा जाए तो और क्या है, और है हमारा इंटरेस्ट रिफंड, यहाँ पे ही रिफंड का पार्ट आ जाएगा, इनकम टैक्स रिफंड, बस बड़ी सिंपल सी बात है। अदर सोर्स इक्यानवे ज़ीरो, अरे कहाँ डाल दिया मैंने, इक्यानवे ज़ीरो। सर ये हो जाता है हमारा कंप्लीट। आप देखेंगे ऑटोमेटिकली ये क्या करेगा, टोटल, टोटल जो है निकाल लेगा, सब कुछ इसने टोटल कर लिया है, बाकी कोई इनकम दे नहीं रखा तो उसके हिसाब से हमने नहीं लिखा है यहाँ। चलिए इसको करते हैं वैलिडेट, यहाँ पे ज़्यादा डिटेल नहीं मांगेगा तो वैलिडेट करते हैं। ओके, ये हमारा हो गया वैलिडेट, तो अदर सोर्स भी कंप्लीट हो गया। अब अगली वीडियो के अंदर हम एसेट्स वगैरह, तो यहाँ तक आप पहले पक्का कर लें, फिर आप एसेट्स और लाइबिलिटी कैसे फिल किया जाएगा वो देखेंगे।